देखिए 4.18 जो है वो थ्योरेटिकल है, लेकिन थ्योरेटिकल में भी होता क्या है कि हम लॉजिक जब नहीं लगाते हैं ना, जब जल्दबाजी आंसर देते हैं तो दिक्कत होती है। ज़रा क्वेश्चन को ध्यान से मैं पढ़ रहा हूँ। लिखा है magnetic field varies in magnitude from one point to one point to from point to point. मतलब मैग्नेटिक फील्ड कैसा है, वेरिएबल है, ऐसा बोला उन्होंने। उसका क्या मतलब पता नहीं हमको। And has a constant direction east to west, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन कांस्टेंट है, तो हम रफली फिलहाल हम दिखा देते हैं, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है। होता क्या है कि हमारे पास चूंकि east west north south three D नहीं मिल पाता है, मतलब ऐसे खड़े हों हम तो ऐसे मिल जाएगा चारों दिशाएं, ठीक है, लेकिन फिलहाल यहाँ बना दिया हमने, ठीक है। ईस्ट टू वेस्ट मतलब ईस्ट से वेस्ट की तरफ मैग्नेटिक फील्ड है। मतलब क्या हुआ कि इधर से जब गया होगा तो इधर कौन सा पोल रहा होगा, नॉर्थ पोल रहा होगा, उधर कौन सा पोल रहा होगा भाई। इधर से जो व्यक्ति देख रहा होगा वेस्ट डायरेक्शन में, उसको टिप नज़र आ रही होगी ना जाते हुए, तो उसको क्या लगेगा, मेरी तरफ कौन आ रहा है, नॉर्थ पोल। उधर से जो देख रहा होगा वो उसको साउथ दिखाई पड़ रहा होगा, ऐसा बोला इन्होंने। इस सेटअप इन the chamber, मतलब मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन फिक्स कर दी गई है, वो अलग की बात है कि उसकी वैल्यू वेरी कर रही है, ठीक है। A charge particle enters the chamber and travels undeflected along the straight path with a constant speed. एक चार्ज पार्टिकल एंट्री करता है, पहला पार्टिकल कह रहे हैं एक चार्ज पार्टिकल एंट्री करता है और वो बिल्कुल आराम से बिना डिफ्लेक्शन के वो कांस्टेंट स्पीड से चलता रहता है। तो इसका मतलब उसको किसी चीज़ का डर भय नहीं है। तो अब एक स्टूडेंट आया, उस कांस बड़ा निर्भय हो गया है, तो हमें लगा कि बादशाह ने इसको जो है देखा नहीं लगता इसने, ठीक है, बादशाह होने के बावजूद भी नहीं देखा, ठीक है। तो ये कह रहे हैं कि चार्ज पार्टिकल स्ट्रेट पाथ में जा रहा है, तो what can you say about the initial velocity of particle, उसके वेलोसिटी के बारे में क्या कह सकते हैं। देखो वेलोसिटी के बारे में तो यही कह सकते हैं कि उसके वेलोसिटी है, तो यानी वो कहना ही चाहते हैं कि उसके ऊपर फोर्स क्यों नहीं लग रहा है। देखो फोर्स लगने का फार्मूला क्या होता है, when charge particle move in a magnetic field by making angle theta with the magnetic field, तो फोर्स का फार्मूला क्या था, Q E B sine theta given by mister Lorentz, ठीक है। उन्होंने कहा था कि अगर we zero हो जाए, यानी चार्ज पार्टिकल मक्कार टाइप का बैठ जाए, अपने आप को रख ले हम तो हिलेंगे नहीं, तब भी उस पर कोई फोर्स नहीं लगेगा। या तो बी ना हो, तो बी तो खैर है ही है, तो बी ना होगा तो होगा क्या, या तो चार्ज ही ना हो तो कहेगा चार्ज पार्टिकल, तो बचा कौन, थीटा। यानी यहाँ क्यू भी है, वी भी और वी भी है, इसके बावजूद एफ जीरो है। एफ जीरो होने का मतलब यहाँ किसकी वजह जीरो है, तो या तो थीटा जीरो है या तो थीटा 180 डिग्री है। तो कहने का मतलब है या तो जो चार्ज पार्टिकल है वो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में जा रहा है, in the parallel to the magnetic field, या वो एंटी पैरेलल जा रहा है। दोनों ही केसेस में फोर्स हमेशा जीरो होता है, वो हर जगह जीरो होता है, क्लास में भी जीरो होता है। टीचर आप पे फोर्स इसलिए लगाता है कि you do the work what he is giving. If you are doing math you are moving along the teacher, theta is zero, तो फोर्स विल बी जीरो। और आप उल्टा चल रहे हैं, उन्होंने कहा क्वेश्चन लगाया, बोले नहीं लगाया तो नहीं लगाया, कोई मतलब मालूम है? <laughs> कहना कोई बात नहीं बेटा, सिट डाउन, तब भी आप पे कोई फोर्स एक्ट नहीं करेगा। ठीक है, तो ये पहला पार्ट हो गया जा करके। ठीक है, देखिए पहला पार्ट तो हो गया। दूसरा पार्ट क्या कह रहा है? कह रहा है कि charge particle enters an environment of the strong and non uniform magnetic field varying from point to point both in magnitude and direction and comes out it it follows a complicated trajectory. Would you fi-, would you, would its final speed equal the initial speed if it is suffered no collision with the environment? क्या, क्या, क्या कर रहे हैं? अंग्रेजी में कह रहे हैं सब कुछ। उन्होंने कहा जिस वातावरण में चार्ज पार्टिकल एंट्री किया वहाँ मैग्नेटिक फील्ड था। कैसा था? जिसकी वैल्यू भी चेंज हो रही थी, डायरेक्शन भी चेंज हो रही है, यानी आप मैग्नेट लेके बार बार उसको हिला रहे थे, ठीक है, और चार्ज पार्टिकल कम है, जिधर हिलाते जा रहे थे उधर वो खुलता जा रहा था और बाद में वो उस फील्ड से बाहर निकल आया। तो कह रहे हैं कि charge particle enters an environment of a strong and non uniform magnetic field varying from point to point both in magnitude and direction. और ये कह रहे हैं कि इसके बाद वो बाहर निकल आता है, बड़ी कॉम्प्लिकेटेड ट्रेजेक्ट्री उसकी होती है, क्योंकि चार्ज पार्टिकल जब मैग्नेटिक फील्ड उसकी एंगल में होता है, उसकी डायरेक्शन में होता है, एंगल ना कहिए, तो वो हमने क्या बोला, जब मैग्नेटिक फील्ड उसकी डायरेक्शन में होता है तब परपेंडिकुलर होता है।
नहीं, मैग्नेटिक फील्ड तो उसके मोशन के परपेंडिकुलर होता है।
ये कोई कंडीशन है? अभी अभी हम पागल अभी क्या कह रहे हैं हम, अभी तो हमने कहा था पैरेलल चल रहा था, ये कहाँ था? ये तो हम पर डिपेंड करता है मैग्नेटिक फील्ड किधर करेंगे। मैग्नेटिक फील्ड जब उसकी डायरेक्शन में होता है तो उस पर फोर्स नहीं एक्ट करता है, ये तो मेरे घर के हैं। जब 180 डिग्री पे होता है तब फोर्स नहीं एक्ट करता, हमसे इनसे मतलब क्या है, कौन है ये। जब 90 डिग्री होता है तो सर्कुलर पाथ में मूव करने लगता है, जब वो किसी एंगल पे होता है तो हेलिकल पाथ में मूव करता है। कुल मिलाकर के वो अपना वो डांडिया डांस करता करता बाहर निकल आता है, ऐसा बोला इन्होंने। बड़ी कॉम्प्लिकेटेड ट्रेजेक्ट्री उसकी होती है और बाहर निकल आता है। तो कह रहे हैं कि would its final speed equal to the initial speed if it suffered no collision with the environment. कह रहे हैं कि बताइए कि अगर रास्ते में उसका किसी से कोलिजन ना हुआ हो तो जब वो मैग्नेटिक फील्ड के बाहर निकलेगा तो क्या उसकी वही स्पीड होगी जो इनिशियल थी? जी हाँ, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड स्पीड बढ़ाता नहीं है, मैग्नेटिक फील्ड स्पीड नहीं चेंज करता है ना, केवल ट्रेजेक्टरी चेंज करता है, मैग्नेटिक फील्ड स्पीड चेंज नहीं करता उसकी।
और चूंकि कोलिजन नहीं हुआ इसलिए उसने कोई वर्क किया नहीं, इसलिए उसकी वेलोसिटी वही होगी जो पहले थी। ठीक, ये आपका सेकेंड पार्ट का आंसर है। थर्ड पार्ट क्या कह रहा है? An electron travelling west to east enters in the chamber having a uniform electrostatic field in north to south direction. अब देखो, एक इलेक्ट्रॉन साहब आए, उनको नहीं मालूम था कि कौन है, वो वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में ऐसे चलने लगे, वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में चलने लगे, ये इलेक्ट्रॉन चल रहा है, यानी ये इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी का डायरेक्शन है। ठीक है, और उन्होंने कहा कि an electron travelling west to east enters in a chamber having a uniform electrostatic field north to south direction, यानी नॉर्थ से साउथ डायरेक्शन में एक इलेक्ट्रिक फील्ड था। अभी मैग्नेटिक फील्ड के बारे में बात ये नहीं कर रहे हैं, इस सेक्शन में, इस पार्ट में उन्होंने मैग्नेटिक फील्ड के बारे में बात नहीं की है। अभी कुछ कहेंगे तो हम बात करेंगे, नहीं तो हम इस, इस पार्ट को इंडिविजुअली सॉल्व करेंगे। ठीक है, खैर अभी देखते हैं शायद हो। Specify the direction in which uniform magnetic field, अच्छा अभी मैग्नेटिक फील्ड सेटअप करना है, अब पहले इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में बात कर लेते हैं। जब इलेक्ट्रॉन इधर से एंट्री किया होगा और यहाँ उसको इलेक्ट्रिक फील्ड दिखा होगा तो एक्चुअली में वो किधर मूव किया होगा? इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे बनता है? ऊपर एक रही होगी पॉजिटिव प्लेट, है ना, और नीचे एक रही होगी नेगेटिव प्लेट, तभी तो इलेक्ट्रिक फील्ड रहा होगा। तो इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से इलेक्ट्रॉन नॉर्थ डायरेक्शन में मूव कर गया होगा, एकदम से नहीं मूव करेगा, वो इस प्रकार से पैराबोलिक पाथ में मूव किया होगा। किसकी वजह से? इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से। अब ये कह रहे हैं कि specify the direction in which the uniform magnetic field should be set up to prevent the electron from deflecting from the straight line of path. मतलब वो स्ट्रेट लाइन ऑफ पाथ से डिफ्लेक्ट ना हो, उसके लिए हमको मैग्नेटिक फील्ड किस डायरेक्शन में सेट करना पड़ेगा। आपको याद होगा जब मैंने इलेक्ट्रॉन को इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड दोनों में एंट्री कराया था और हमने कहा था इलेक्ट्रॉन यानी चार्ज पार्टिकल विदाउट डिफ्लेक्ट हुए आगे बढ़ गया था, तो उस फंडा, उस फंडा का नाम क्या था? वेलोसिटी सिलेक्टर, याद करिए। तो ये कह रहे हैं ये डिफ्लेक्ट ना हो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? उसके लिए भाई इस पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से फोर्स किधर किधर लग रहा है? ऊपर की तरफ इलेक्ट्रिक फोर्स लग रहा है, ऊपर को लग रहा है ना, तो इसका मतलब इस पर एक ऐसा मैग्नेटिक फील्ड लगाओ कि नीचे की तरफ मैग्नेटिक फोर्स लगे, तभी तो स्ट्रेट लाइन में चलेगा। तो नीचे की ओर मैग्नेटिक फोर्स लगने का मतलब क्या होता है? देखिए इसको किसी भी तरीके से समझ सकते हैं। इधर इलेक्ट्रॉन जा रहा है यानी करंट किधर जा रही है? अपोजिट जा रही है। या तो आप क्यू वी क्रॉस बी भी लिख सकते हैं, वी क्रॉस बी से भी काम चला सकते हैं, लेकिन, लेकिन बी हमको चाहिए, एफ मालूम है, हम फिलहाल एफ बराबर आई बी एल से काम करेंगे। हमने कहा देखो इलेक्ट्रॉन इधर जा रहा है यानी कि ईस्ट डायरेक्शन में जा रहा है, वेस्ट टू ईस्ट जा रहा है ना, तो करंट किधर फ्लो हो रही होगी? तो करंट की डायरेक्शन में हम क्या करेंगे, अपना अंगूठा कर देंगे, और फोर्स किधर चाहिए, नीचे की तरफ, तो हथेली किधर होनी चाहिए, नीचे की तरफ, तो मैग्नेटिक फील्ड किधर होना चाहिए, अंदर की तरफ। तो अंदर की तरफ हमको मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर एंट्री करना पड़ेगा, यानी कि वर्टिकली डाउनवर्ड ऐसे मैग्नेटिक फील्ड हमको बनाना पड़ेगा। ये डायग्राम चेंज करेंगे, इस प्रकार से मैग्नेटिक फील्ड बनाना पड़ेगा, ठीक है। तब फोर्स किधर लगेगा, नीचे की ओर लगेगा, लेकिन वो अनडिफ्लेक्टेड हो उसकी कंडीशन क्या होती है,
वेलोसिटी ई बाय बी के बराबर।
जी हाँ, उसको जो वेलोसिटी दी गई है वो ई बाई बी के बराबर हो, तो वेलोसिटी तो पहले से दी गई है, ई पहले से फिक्स है, तो हम फिक्स किसको करेंगे, बी को। तो हम बी को वर्टिकली इन्वर्ट करेंगे और उसकी वैल्यू इस प्रकार से रखेंगे कि this ratio should be equal to V, तब विदाउट डिफ्लेक्टिंग इलेक्ट्रॉन आगे जाएगा। आपने वेलोसिटी सिलेक्टर के टॉपिक में इसको पढ़ा है, ठीक है।